नमस्कार, आज फिर उपस्थित हुआ हूं saptahik rashifal लेके। दिनांक 22 जनवरी 2024 से 28 जनवरी 2024 तक, मतलब ये आने वाला हफ्ता कैसा रहने वाला है विभिन्न राशियों के लिए, किन चीज़ों में लाभ, किन चीज़ों में नुकसान, कहाँ सावधानी बरतनी है, उन सभी चीज़ों पे बात करेंगे। चाहे आपका काम हो, चाहे विवाह हो, चाहे वो संतान हो, चाहे वो शिक्षा हो, चाहे वो प्रेम हो, प्रेमी जुगल, चाहे वो स्वास्थ्य हो। मेरा ये राशिफल अगर कहा जाए आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्रमा जहां पर भी जन्म कुंडली में बैठा है वो आपकी चंद्र राशि हुई। अगर आपको अपनी राशि का या जन्म कुंडली का नहीं पता तो नाम राशि के आधार पर भी इस कार्यक्रम को देख सकते हैं। चलिए सबसे पहले बात करते हैं हर बार की तरह इस बार भी इस हफ्ते में पड़ने वाले तीज त्योहारों की। 25 तारीख को प्रदोष व्रत है, जो लोग रखते हैं उनको मैं बता दूं। पौष पूर्णिमा अगर कहा जाए तेईस तारीख को प्रदोष व्रत है, माफ करिएगा, 25 तारीख को पौष पूर्णिमा है और 26 तारीख को गणतंत्र दिवस है। चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि वालों के लिए। देखिए मेष राशि वालों के लिए अगर कहें तो आपकी राशि से तृतीय भाव में चंद्रमा का गोचर इस हफ्ते की शुरुआत में होगा। ऐसे में कहा जाएगा चंद्रमा का तृतीय भाव में जाना कहीं ना कहीं मानसिक रूप से चिंताओं को यह इंगित करता है। घर परिवार को लेकर चिंता, घर परिवार में किसी के स्वास्थ्य से संबंधित चीजों में चिंता हो सकती है। अगर आप व्यवसायी हैं तो कार्यक्षेत्र में भी चिंताओं को यह इंगित करता है। किसी भी बहुत ज्यादा भरोसा मत रखिएगा, अपनी मेहनत अपने आप पे और अपने घर परिवार पे ही भरोसा रखिएगा। विद्यार्थियों के लिए अगर कहा जाए भ्रम की स्थितियां पैदा होंगी। शिक्षा से संबंधित चीजों में कहीं ना कहीं मानसिक रूप से व्यक्ति जो है तनावग्रस्त हो सकता है। वहीं प्रेमी जुगलों की बात करें, सावधानी से चलें। धन की आवत अगर कहा जाए सभी के लिए सामान्य है, व्यवस्थाएं आपकी चलती रहेंगी। निर्णय, शेयर मार्केट या इन्वेस्टमेंट से संबंधित चीजों में सावधानी रखें। वहीं प्रेमी जुगलों की एक चीज और मैं बोल दे रहा हूं, गलत निर्णयों के कारण बदनामी हो सकती है, सावधानी बरतें। मेष राशि वालों के लिए 25 तारीख और 23 तारीख अच्छी है, सावधानी जो है पच्चीस, बाईस तारीख और 23 तारीख अच्छी है, सावधानी जो है आपको 25 और 26 को रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर 6। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। देखिए वृषभ राशि वालों के लिए अगर देखा जाए राशि से द्वितीय भाव में चंद्रमा का गोचर इस हफ्ते की शुरुआत में रहेगा। ऐसे में कहा जाएगा स्वास्थ्य का ध्यान रखिए, खान पान का ध्यान रखिए, कोई गलत कार्यों में मत पड़िए। समाज इसे गलत कहता है, चाहे आप नौकरी में चाहे व्यवसाय में हो, क्योंकि कहीं ना कहीं जो है बदनामी सी महसूस करेंगे। बहुत ज्यादा किसी पे भरोसा मत करिएगा, लोगों का साथ इस हफ्ते में कम मिलेगा। वहीं कामधाम से संबंधित चीजों के लिए समय सामान्य है, जिन्हें आप अपना कहते हैं उनसे तनाव हो सकता है। किसी व्यक्ति के जाने के कारण, दूरी के कारण कहीं ना कहीं मन भावुक हो सकता है।
जाने का मतलब हो गया किसी प्रकार से भी, चाहे उससे जो है दूरी बन जाए, चाहे बातचीत में कमी आए, चाहे कोई स्वास्थ्य की बात हो या अन्य कोई बात हो। एक बात वहीं पे यह भी कहा जाएगा कि आपकी राशि से शनि दशम में होने के कारण व्यवस्थाएं आपकी चलती रहेंगी, काम धाम से संबंधित चीजों के लिए सामान्य है। सरकारी नौकरी विशेष सावधानी, जो मैंने कहा है कि कोई ऐसे कार्य मत करिएगा। प्राइवेट नौकरी अगर कहा जाए, ये समय अगर कहें तो कार्यों का बोझ बढ़ेगा। उतना ही लोगों की हेल्प करिएगा कि आपने, उसने कहा कि आप मेरा काम कर दीजिए, कहीं ना कहीं काम भी नहीं कर पाए, बुराई अलग मिल गई, इसमें सावधान होकर चलना है। वैवाहिक जीवन में अगर कहा जाए तो ससुराल पक्ष को लेकर मतभेद या मनभेद हो सकता है। वृषभ राशि वालों के लिए अगर कहें तो 25 तारीख और 26 तारीख अच्छी है। सावधानी जो है 27 और 28 को रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर 5। मिथुन राशि, आपकी राशि के ऊपर ही चंद्रमा का गोचर होगा। ऐसे में कहा जाएगा धन के दृष्टिकोण से हफ्ता पूरा ही अच्छा है। वो निवेश, नया काम शुरू करना है, शेयर मार्केट हो या अन्य कोई निवेश हो, ये सारी चीजें अगर कहा जाए बेहतर दिखाई दे रही हैं। जो लोग प्रेम को विवाह या प्रेम विवाह के लिए बातचीत करना चाह रहे हैं या उस दिशा में बढ़ना चाह रहे हैं तो इस समय अगर कहें तो अनुकूल है। जिन लोगों का विवाह नहीं हो पा रहा है, कई बातें आई, कई रिश्ते आए, कहीं ना कहीं से दिक्कतें परेशानियां हो जाती है, कट जाती हैं चीजें, ये समय अगर कहें तो उन चीजों के लिए भी बेहतर है। या फिर नए सिरे से आप विवाह की बातचीत करना चाह रहे हैं उसके लिए भी बेहतर है। कार्य क्षेत्र में अगर कहा जाए आकस्मिक धन लाभ को दिखाता है। व्यवसायियों के लिए इस समय पे रुके हुए काम आपके बनेंगे। किसी ऐसे व्यक्ति से फायदा हो सकता है जो आपके जो है कहीं ना कहीं आपके क्षेत्र, कार्य क्षेत्र में आपको कहीं ना कहीं लाभ दे। वहीं यात्राओं से संबंधित चीजों में सावधानी रखिए, वाहन गाड़ी आराम से चलाइए एक बात, और जब भी वाहन गाड़ी चलाइए तो अपना डीएल, अपने कागजात ये सब देख लीजिए रखा है कि नहीं रखा है। मिथुन राशि वालों के लिए अगर कहा जाए 22 तारीख और 27 तारीख अच्छी है। सावधानी जो है 25 और 26 को रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर 1। <clears throat> कर्क राशि, राशि से द्वादश भाव में चंद्रमा का गोचर इस हफ्ते की शुरुआत में रहेगा। ऐसे में कहा जाएगा मान सम्मान प्रतिष्ठा इस हफ्ते में बढ़ेगी। कई ऐसे लोगों से आपकी भेंट मुलाकात होगी जिनसे आपको लाभ भी मिल सकता है। अगर लाभ लेना चाह रहे हैं या किसी व्यक्ति से लाभ लेना चाह रहे हैं, काफी समय से आप प्रयास कर रहे हैं, चीजें बन नहीं पा रही हैं, तो ये समय इस समय पे कहीं ना कहीं चीजों को, चीजों के बनने को दिखाता है। जो लोग राजनीति में हैं, पॉलिटिक्स में हैं, उनके लिए समय अच्छा है। सरकारी तंत्र या नेता या इन सबसे लाभ लेने के लिए समय अच्छा है। अगर आप व्यवसायी हैं तो आपके कार्य क्षेत्र में बढ़ोतरी होगी। बस एक चीज का ध्यान रखिएगा, उधार लेन देन में सावधानी रखिएगा। पीछे का जो धन फंसा है इस समय पे आपको मिल सकता है, इसके लिए समय अनुकूल है। वैवाहिक जीवन में अगर कहा जाए थोड़ा सा क्रोध कम करिएगा, नहीं तो अगले का भी क्रोध जो है भरपूर मात्रा में होगा।
जो भी अगर आप पुरुष हैं, आपका जीवन साथी अगर कहा जाए, जीवन विवाह हो चुका है, अगर आप पुरुष हैं तो महिला कहीं ना कहीं इस समय पे जो भी उसका मायका है उसको लेके थोड़ा सा दुखी होगी। एक बात। वहीं विद्यार्थियों की बात करें, समय अनुकूल है। अगर आप बाहर या घर से दूर जाके पढ़ाई करना चाह रहे हैं, उस दिशा में बढ़ना चाह रहे हैं, उसके लिए समय अच्छा कहलाएगा। कर्क राशि वालों के लिए 25 और 26 अच्छी है, सावधानी विशेषकर 22 और 23। लकी नंबर की बात करें, नंबर 9। बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। देखिए, सिंह राशि वालों के लिए अगर कहा जाए, रुका हुआ धन, फंसा हुआ धन, प्रयास और मेहनत करिए, इस समय पे मिलता हुआ दिख रहा है। शेयर मार्केट, निवेश इत्यादि चीजें अगर कहा जाए बेहतर दिखाई दे रही हैं। अगर आप व्यवसायी हैं तो कार्यक्षेत्र में बढ़ोतरी को यह इंगित करता है। घर परिवार का माहौल अगर कहा जाए बेहतर होगा। विवाह या प्रेम विवाह से संबंधित चीजों के लिए समय सामान्य है। व्यवसाय में अगर पार्टनरशिप में काम करते हैं तो उसके लिए भी अच्छा है। वहीं जमीन मकान से संबंधित कोई निर्णय या मकान बदलना चाह रहे हैं, उन चीजों के लिए भी बेहतर समय कहलाएगा। सरकारी नौकरी, प्राइवेट नौकरी, खासकर गवर्नमेंट जॉब वाले के लिए समय बेहद अनुकूल है। कहीं ना कहीं जहां पर भी आप काम करते हैं मान सम्मान प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी और जो लोग, लोग नौकरी के साथ व्यवसाय करना चाहते हैं उनके लिए समय अनुकूल कहलाएगा। सिंह राशि वालों के लिए 22 तारीख और 23 तारीख बेहद अच्छी है, सावधानी विशेषकर दो दिन है, 25 और 26। लकी नंबर की बात करें, नंबर 6। कन्या राशि, राशि से दसम भाव जो कि आपका कर्म है, कर्म भाव में कहीं ना कहीं चंद्रमा का गोचर होगा इस हफ्ते की शुरुआत में। ऐसे में कहा जाएगा धन के नए विकल्प खुलेंगे। जिन लोगों के पास नौकरी नहीं है, नौकरी का प्रयास करें, उनका प्रयास कहीं ना कहीं सार्थक होता हुआ दिख रहा है। पदोन्नति के योग बनते हैं। पदोन्नति से संबंधित चीजों के लिए बेहतर समय है। लोगों का साथ मिलेगा। संतान से संबंधित कोई बाधा या तनाव चल रहा था तो उसका विकल्प या उस दिशा में बढ़ने के लिए समय अनुकूल है। वहीं यात्राओं से संबंधित चीजों में सावधानी रख के चलिए, लेकिन कहीं ना कहीं यात्राएं, यात्राओं का लाभ मिलता हुआ दिख रहा है। सावधानी मतलब ये हो गया वाहन गाड़ी प्लानिंग करके निकलिए, सारी चीजें देख लीजिए, अगले से मिलना है उसके बाद आगे बढ़िए। कन्या राशि वालों के लिए अगर कहा जाए तो बाईस तारीख और पच्चीस तारीख बेहद अच्छी है। सावधानी जो है सत्ताईस अट्ठाईस। लकी नंबर की बात करें नंबर सात। तुला राशि, राशि से भाग्य भाव में चंद्रमा का गोचर, पूरा हफ्ता ही अच्छा है। धन के दृष्टिकोण से अच्छा है, मेहनत कम लाभ ज्यादा, भाग्य पूर्ण रूप से साथ देगा। निवेश इत्यादि चीजों में फायदा इस हफ्ते में होता हुआ दिखाई दे रहा है। कोई ऐसी मनोकामना आपकी पूरी हो सकती है जिसका प्रयास काफी समय से कर रहे थे। कोशिश ये करिएगा आपके इर्द गिर्द जो भी शनिदेव का और हनुमान जी का मंदिर हो, अगर दोनों एक जगह पे हैं तो कोशिश ये करिएगा कि शाम को प्रतिदिन इस हफ्ते में जो है दर्शन कर लीजिए, आपके रुके हुए काम बन जाएंगे। अगर आपके ऊपर कर्ज है तो कर्ज से संबंधित विकल्प आपको मिल जाएगा। मैं ये नहीं कहूंगा कि एक हफ्ते में जो है मान लीजिए बीस लाख का कर्ज है और कोई जो है आपको परेशान कर रहा है, कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ विकल्प मिल जाएगा उससे निकलने का। ठीक है, एक बात, थोड़ा मोड़ा कर्ज है तो कर्ज चुकाने के लिए समय अनुकूल कहलाएगा। वहीं विद्यार्थियों के लिए समय सामान्य है। प्रेमी जुगलों की अगर मैं बात करूं तो प्रेम से संबंधित चीजों में बेवजह का तनाव इस समय पे उत्पन्न हो सकता है। वैवाहिक जीवन में विवाह से संबंधित चीजों में माथापच्ची बढ़ेगी और खासकर उन लोगों की ज़्यादा बढ़ेगी जो लोग विवाह के लिए बच्चों का रिश्ते देख रहे हैं, इससे नहीं उससे, वो ठीक नहीं, वो ठीक है, वो ठीक नहीं, लेकिन अंततः अगर कहा जाए निर्णय आपका ठीक होता हुआ दिख रहा है। तुला राशि वालों के लिए अगर कहा जाए 25 तारीख और 27 तारीख अच्छी है, सावधानी जो है 22 और 23 को रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर 3। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। देखिए वृश्चिक राशि वालों के लिए अगर कहा जाए स्वास्थ्य शरीर का ध्यान रखिए, धन का व्यय थोड़ा सा देख दाख के करिए, धन खर्च इस समय पे होता हुआ दिख रहा है। वाहन गाड़ी से संबंधित बेचना या खरीदना सावधानी रखें। कर्ज इत्यादि चीजें, लेन देन इत्यादि चीजों में सावधानी रखें। इस समय पे कर्ज देने में आराम से दे सकते हैं, लेकिन वापस मिलता हुआ बड़ी मुश्किल से दिख रहा है या फिर बड़ा संघर्ष आपको करना पड़ सकता है। देखिए आपका व्यवसाय है, अगर मान लीजिए व्यवसाय कर रहे हैं तो एक अलग बात होगी। मैं यहां पर वो बात कर रहा हूं कि किसी को आप किसी की मदद बेस पे या किसी से कोई आपसे उधार मांग रहा है, उन सब चीज़ों में सावधानी रखें। वहीं विद्यार्थियों की बात करें समय अनुकूल है, शिक्षा से संबंधित चीज़ों में सामान्य दिख रहा है। प्रेमी जुगलों की बात करें प्रेम इत्यादि चीज़ों में चीज़ें सामान्य। वैवाहिक जीवन में कहीं ना कहीं जीवन साथी आपकी काफ़ी हद तक का मुश्किलें इस समय पे कम कर सकता। कहीं फंसते हैं कहीं रुकते हैं तो जीवन साथी से राय ज़रूर ले लीजिएगा। वृश्चिक राशि वालों के लिए 27 तारीख और 28 तारीख अच्छी है, सावधानी जो है 22 तारीख और 23 तारीख को रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर 1। <clears throat> बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। आपकी राशि से सप्तम भाव में चंद्रमा का गोचर, सप्तमस्थ चंद्रमा कहीं ना कहीं काम से संबंधित चीजों के लिए हफ्ते की शुरुआत में अगर कहा जाए तो उतार चढ़ाव को दिखाता है। व्यवसाय या कार्यक्षेत्र में फूंक फूंक के कदम रखें, किसी पे बहुत ज़्यादा भरोसा ना करें। जो भी सामान आप बेचते हैं उसको देख लीजिएगा, उसकी आपूर्ति देख लीजिएगा। एक बात, नए कार्यों में पड़ने में अभी सावधानी रखें। वहीं शेयर मार्केट, निवेश इत्यादि चीज़ें बहुत देख दाख के ही करिएगा। घर परिवार को लेकर चिंताएं बढ़ेंगी और कार्यक्षेत्र में अगर कहा जाए कार्य का बोझ इस समय पे बढ़ेगा। व्यर्थ के कामों में अपना समय मत खराब करिएगा और यात्राएं बहुत देख दाख के ही करिएगा। <clears throat> गुरु हो गया, कोई बुजुर्ग हो गया या माता पिता हो गए, कहीं फंसते हैं कहीं रुकते हैं तो उनसे राय ज़रूर ले लीजिएगा। धनु राशि वालों के लिए अगर कहें 22 तारीख और 23 तारीख अच्छी है, सावधानी जो है 25 और 26 को रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर 9।
बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। देखिए, मकर राशि वालों के लिए अगर कहा जाए, राशि से छठे भाव में चंद्रमा का गोचर इस हफ्ते की शुरुआत में होगा। जो लोग विदेश का प्लान कर रहे हैं, चाहे वो नौकरी हो, चाहे व्यवसाय हो, चाहे शिक्षा हो, उससे संबंधित चीजों के लिए समय अनुकूल है। इस समय पे प्रयासों को बढ़ा दीजिए। रुका हुआ धन, फंसा हुआ धन आपका मिलता हुआ दिख रहा है। वहीं कर्ज इत्यादि चीजें अगर लेना या देना चाह रहे हैं, उसके लिए भी समय सामान्य है। नए कार्यों की शुरुआत करने के लिए समय अनुकूल है। मान सम्मान प्रतिष्ठा इस हफ्ते में बढ़ती हुई दिख रही है। नेताओं से या अधिकारियों से कोई लाभ लेना या सरकारी तंत्र से कोई लाभ लेना चाहते हो, उसके लिए समय अनुकूल कहलाएगा। जो लोग राजनीति में या समाज सेवा में जाना चाहते हैं, उसमें सफलता के योग दिख रहे हैं। व्यवसायियों के लिए विकल्प इस समय पे बढ़ेंगे। धन की आपूर्ति इस समय पे कहीं ना कहीं होगी। काम धाम से संबंधित चीजों में बढ़ोतरी के संकेत इस हफ्ते में दिख रहे हैं। मकर राशि वालों के लिए 22 और 25 अच्छी है। सावधानी जो है 27 28 को रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर 5। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। देखिए, कुंभ राशि वालों के लिए अगर कहा जाए, राशि से पंचम में चंद्रमा इस हफ्ते की शुरुआत में, ऐसे में कहा जाएगा धन के विकल्प खोलेगा। धन से संबंधित चीजों में बढ़ोतरी को दिखाता है। रुका हुआ धन, फंसा हुआ धन इस समय पे मिल सकता है आपके प्रयासों के माध्यम से। मन कहीं ना कहीं अस्थिर होगा, मन में तरह तरह की चीजें चलेंगी, ये भी करना, वो भी करना, उससे मिलना, मतलब एक उदाहरण दे रहा हूं मैं। घर परिवार का माहौल अगर कहा जाए सामान्य होगा। घर परिवार को समय इस समय पे कम दे पाएंगे। वहीं निवेश इत्यादि चीजें अगर कहा जाए सामान्य है। सरकारी नौकरी वालों के लिए अगर कहें तो सावधानी बरत के चलें, पद प्रतिष्ठा इत्यादि चीजों को देखते हुए। बाकी कहीं कोई डरने वाली बात नहीं है, पूरा हफ्ता ही अच्छा है। प्राइवेट नौकरी वालों के लिए अगर नौकरी नहीं है या नौकरी बदलना चाह रहे हैं, इस समय पे आपको विकल्प मिलते हुए दिख रहे हैं। 25 तारीख और 27 तारीख बेहद अच्छी है। सावधानी केवल 2 दिन, 22 और 23 को। लकी नंबर की बात करें नंबर 3। मीन राशि, राशि से चतुर्थ भाव में चंद्रमा का गोचर इस हफ्ते की शुरुआत में रहेगा। ऐसे में कहा जाएगा कि आपकी राशि से द्वादश में शनि का होना कहीं ना कहीं धन के दृष्टिकोण से उतार चढ़ाव, संघर्ष, रुका हुआ धन, फंसा हुआ धन इस समय पे अथाह प्रयास के बाद ही मिल सकता है। एक बात, कोई किसी से कोई कमिटमेंट करिएगा तो देख दाख के करिएगा, क्योंकि ये समय अगर कहा जाए वादा, वादे के लिए बहुत अच्छा नहीं कहलाएगा कि मैं ये कर लूँगा, मैं वो कर लूँगा, मैं उनको ड्रॉप कर दूंगा, मैं उनको वहाँ छोड़ दूंगा। थोड़ा सा देख दाख के कि आप ठीक है। वहीं ये भी कहा जाएगा वैवाहिक जीवन के लिए असंतोष का समय रहेगा। वैवाहिक जीवन में जो भी जीवन साथी है वो आपके कार्यक्षेत्र में आपको सहयोग कर सकता है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि आपके काम पे जाके बैठे, मतलब कहीं फंसते हैं कहीं रुकते हैं तो आपको रास्ता दिखा सकता है। उसकी राय, मैं ये नहीं कर रहा हूँ मान लीजिए, मैं ये जरूर कहूँगा कि उसकी राय ले लीजिएगा, बाकी अपने हिसाब से चलिए। वहीं विद्यार्थियों की बात करें तो घर परिवार इतना काम बता देगा जिसके कारण विवाह, पढ़ाई से संबंधित चीज़ों में समय कम मिल पाएगा या फिर पढ़ाई को लेकर घर परिवार में तनाव हो सकता है। मीन राशि वालों के लिए 27 तारीख और 28 तारीख अच्छी है। सावधानी जो है 22 और 23 को रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर दो। फिर से जाते जाते मैं कहूँगा आप सभी को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं और बाकी प्रभु श्री राम आप सभी का भला करे। एक बार 22 तारीख के बाद उनके दर्शन करने ज़रूर जाइएगा। एक स्वर्णिम समय है, ये बेहद अच्छा है कि हम और आप हमारी आंखों के सामने राम मंदिर का निर्माण हो गया। कोई भी कराया हो, चाहे गवर्नमेंट कराइए चाहे कोर्ट कराए, कोई भी, उससे मतलब नहीं है। बस यही बहुत बड़ी चीज़ है कि हम और आप देख पा रहे हैं उसको। बाकी कोई वाद हो, कोई वाद विवाद हो, वो कह रहे हैं क्या कह रहे हैं, कोई वाद विवाद वाला जो भी जो कुछ कह रहा है, मैं बस उनसे यही कहना चाहूँगा कि आपकी आंखों के सामने हो रहा है, कितने लोग शहीद हो गए इसमें। फिर से जाते जाते जय सिया राम। अगले हफ्ते फिर आप सभी से मुलाकात होगी। अभी के लिए बस इतना ही। नमस्कार।